है ईमान वालों, चलिए ईमानदारी की बात करते हैं। है ईमान रखने वालों, आप में ईमानदारी कितनी है? जी हाँ मेरे मुसलमान भाई बहनों, आपके नबी एक बात पर ईमानदार रहे। उन्होंने खुला स्वीकार कर लिया इस बात को कि उनके पास कोई भी आश्वासन नहीं है कि उनका मृत्यु के बाद न्याय के समय में क्या होगा। उन्होंने मान लिया था ईमानदारी से कि वो जन्नत जाएंगे या नहीं जाएंगे, उसका आश्वासन नहीं है। आप इस बात को पढ़ सकते हो सूरा छियालीस आठ और नौ,
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
सहीह अल बुखारी वॉल्यूम नंबर चार, किताब नंबर इक्यावन, हदीस नंबर सोलह। सहीह अल बुखारी वॉल्यूम नंबर पाँच, किताब नंबर अट्ठावन, हदीस नंबर दो सौ छियासठ। यहाँ पर आपके नबी मोहम्मद ने मान लिया था कि उन्हें पता नहीं और उन्होंने सभी को बताया, फातिमा बिंत मोहम्मद, साफिया, बानी अब्द मनाफ और कुरैश जाति के सभी के लोगों को बताया कि वो नहीं जानते हैं उनके साथ क्या होने वाला है। क्या आप आपके नबी के जैसे ईमानदार हैं और इस बात को ईमानदारी से स्वीकार करते हैं कि आप जन्नत जाएंगे या नहीं जाएंगे, इसका आश्वासन नहीं है? अगर आप अपने नबी का आदर करते हैं, आप स्वीकारेंगे इस बात को। यदि आप इस बात को इनकार करते हैं, आपने अपने नबी को इनकार कर दिया है। यदि आपने स्वीकार किया है तो इस वक्त हम आपको आश्वासन दिलाना चाहते हैं कि आप जन्नत जा सकते हैं, आप अनंत काल का जीवन पा सकते हैं। यीशु मसीह आपको बुला रहे हैं। हम यीशु मसीह का दावत देते हैं। यूहन्ना के किताब दसवां अध्याय अट्ठाईसवें वचन में यीशु मसीह ने कहा कि मैं अनंत काल का जीवन देता हूं। हाँ मेरे मुसलमान भाई बहनों, ईमान रखिए, लेकिन ईमानदारी के साथ सत्य को स्वीकार कीजिए और ईमानदारी के साथ यीशु के ऊपर ईमान लाइए ताकि ये ईमान आपको जन्नत तक पहुंचाए। निर्णय आपके हाथ। समय कम है, यीशु आने वाला है। हक को जाने, हक आपको छुड़ाएगा।